Dear students, आज 12th class mathematics NCRT exercise 6.5 का question number 10 का solution किया जाएगा पिछले lecture में आपने question number 9 का solution देखा था Question number 10 क्या है? अंतराल, कैसा अंतराल है? कुनोज ब्रांता, बंध अंतराल फलन क्या हमारा है? 2x q minus 24x plus 107 का महत्ता मान ग्याद कीजिए और इसी फलन के लिए, इस interval में भी महत्ता में है, यह करें हम दो पार्ट है, दो interval of function हमारा एक ही है find the maximum value of 2x q minus 24x plus 7 in the interval 13 and find the maximum value of same function in minus 13 कायनिक मतलब function एक ही है और दो interval दिया हुआ है, उसी interval पर हमको जो है maximum value find कर देंगे, आई देखे हैं, let function का नाम नहीं दिया हुआ है, devote कर देंगे, let fx is equal to 2x minus 24x plus 107 क्या करेंगे, therefore f dash x is equal to 6x2 minus 14, हो गया अब क्या करेंगे , for makezima and minimum, for makezima और minimum या निम्नेतम के लिए क्या होगा फस्ट डेरेट इंकल तो जीरो के इंपलाइज दैट क्या है फस्ट एक्स स्क्वार मानस श्वगिस इंकल तो जीरो के इंपलाइज दैट के स्क्वार इकल रिएकल तो यह नुट कि निम्टमा यह थे मिलाएज देट श्वलैज स्क्वार मांस क्या है क्या है कि य क्रिट्क्व वायूं में कि इसी पॉइंट को क्या कहते है으니까 love क्योर्ट क्यों जिया दिया हुआ है इंड्रवल दिया हुआ है पाईले का topics 3, अब देखिर तुअ बिलांग कर रहा है इसमय मगर मायनस टूलाइठ को इसलीछ क्या करें गडे मायनस डूको नहीं लेंगे लिकेंगे माइनस बिली किखुन के चैसे कि क्या च्राइब ही ग्रैक्राइब लिया जायेगा कॏइंट्स के यृक्प चाय पिए फक्राइब करने वाले कान कौन से हो गयी एक हो गया एक पिकला माइन प्रेंट dai वा the end points of closed interval that is 1 and fill. अब हम अधा यक्स इगल तू तथा closed interval के points के ending points end points, end points क्या है? 1 तथा फिरी पर फलन की value निकालिंग clear एक बात clear होगी, अब आते हैं x is equal to 2 bar यक्स तो is equal to हमारा function क्या है? fx is equal to fx is equal to 2x2 minus 24x and plus x07 therefore, f2 is equal to क्या है जाएगा? 2 into x यक्स तो put कर देंगे 2 cube minus 26 into 2 and plus x07 this is equal to 2 जनी 4 जनी 8 जनी 16 हो गया minus 48 हो गया plus x07 हो गया x07 plus 16, 123 हो गया minus 48 जनी इस हो गया सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब कितना जाएगा नहीं अब कॉंसा प्वेंट ही यह फाफ यह फाफ तो टू एक्सक्राइब कि 2 x 3 कक्यों माइनस 24 x चल्वीस इंटू 3 हो गया प्लस 107 हो गया इन केना के सताइफ 27 इस दूनी 54 जी 54 हो गया माइनस 24 3 तो गौरा तो गौरा 15 गोड़ तर अव्त दे 107 जाओ गया 107 प्लस 8 जाओ 19 हो गया 160 हो गया और माइनस 12 सबसे बड़ी वैलू क्या है यह क्या है उच्छतम हमारा क्या था अंतराल एक इंद में क्या हो गया किस बीन पर हुआ थी देरपोर देरफोर इसमाद में क्या है। क्या करते हैं इसको जो है जो हमने यहां पर किया है इसको पहला पार्ट कि फ़ला कृंट यहां से ले रहे हैं इसके बाद ज्रा इंट्रवा night कर दूसरा इंट्रेंट क्या है कि इस ब्राबर कुप्रों क्या है कि अब इस इंट्रवल के लिए इंट्रवल हमारा क्या है माइनस 3 माइनस 1 है इसमें जो है माइनस 3 माइनस 2 तो बिलांग कर रहा है इसलिए क्या करेंगे हम जो है क्यों नहीं कर रहा है यक्स माइनस 2 पर ही निकालेंगे इसलिए यक्स युकल टू माइनस 2 तथा इंट्रवल क्या है तथा इतना इंट् कि माइनस वन के एंड़ ट्वाइंट्स एंड़ वाइंट्स दैट इस माइनस थिरी कथा माइनस एक पर एफ की एफ की वैलू निकालेंगे क्लियर इसे बात समझ गया होंगे तो से मुझी पैटर्ण चल रहा है कोई दिख्कत नहीं जैसे वह वालप किया गया वैसे भी किया हो गया है तो हमार पास क्या हो गया माइनस ठेड यहां एक पाय सिक दो माइनस चाहविस यक्स प्लस एकसो साथ देरफोर यह पाफ माइनस टू इस उकन टू टू इंटू माइनस टू कियो माइनस चाहविस इंटू माइनस दो प्लस एकसो साथ हो गया तो दो दूनी चाहविस दूनी आठ माइनस आठ दूनी सोला हो गया और चाहविस दूनी अनता कर दो एक्सो फिए साथ हो गया एक्सो साथ ऑफ और तालिस माइनस सोला यहां हो गया 125 155 में से 16 माइनस कर दीए 15 में चेगे 9 और 4 में से गे 349 आगया चीक है यहाँ आप माइनस दू की वाल्यू निकल गई अब यहाँ 3 निकालेंगे यफ आप मैनस 3 निकालेंगे अब यफ आप मैनस 3 जुकल 2 2 इंटू मैनस 3 का होल कीव मैनस चोविस इंटू मैनस 3 एंड प्लस एकसो साथ हो गया उनके 27-27 माइनस 54 24 हो गया और 707 27 27 कितना हो गया 89 माइनस 55 इज उकलटू कितना हो जाएगा 5 और 75 एक वैलू हमारी यह आगई एक वैलू आगई है 149 आई है किसरी वाइलो किसका निकालना हो, माइनस 1 का निकालना है, यह फाफ, माइनस 1 is equal to 2 into minus 1 का होल क्यूब, minus 24 into minus 1 and plus 107, this is equal to minus 1 का होल क्यूब, minus 1, 2 हो गया, minus 2 हो गया, minus into minus plus 24 हो गया, यह कितना हो गया, 107 हो गया, 24 में से दो गया, 207 plus 22 is equal to 119 आ गया, तीसरी वाइलो आ गया, अब आप देखिए 149, 125, 139 में सबसे बड़ी वाइलो क्या है, सबसे बड़ी वाइलो हमारी यही है, 149 आ गया है, तो इसी यही क्या होगा, यही maximum वाइलो होगी, और क क्या होगा, maximum point, point of maxima होगा, clear, तो लिखेंगे क्या, therefore, अब लिखा जाएगा, therefore, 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 maximum value of yav, in कौन सा interval है, minus 3, minus 1, minus 3, minus 1, at कौन से point पर आ रही है, maximum value हमारी आ रही है, 149 किस पर, minus 2, at yaksi उपर 2, minus 2, equal to, केतना आया है, 149, यही हमारा, यह answer होगा, clear, question हमारा है, यह दिया है, कि इंतराल 0, 2 में, x equal to 1, पर पलं, x to the power 4, minus 1, 602, plus a x, plus 9, उच्चतम मान पराफ करता है, इत कि लिए है, उच्चतम मान तक निकालते थे, यहां दिया है, कि उच्चतम मान पराफ करता है, तो, यहां पर दिया हुआ है, इसको, लेट, मान लेते हैं कुछ, डिरोट करने के लिए, यह दिया हो, एक्स इपल टू, x to the power 4, minus 62 x square, plus a x, plus 9, इंटरवल क्या है, इंटरवल हमारा है, फुलोज इंटरवल 0, 2, और क्या करेंगे पहला काम, पर्स डेरियोट्वी निकालेंगे, इपल टू, 4 x cube, minus 2, 4, 2, 12, 11, 14 x होगा, and plus a होगा, ठीक है, अब देखिए, पहरें, यह जो फंक्शन है, याक्स इपल टू, 1 पर उच्चतम मान प्राफ्ट करता है, तो आप जानते हो, बार-बार कई सवाल में, रोज ही बताया जाता है, कि जिस बिंद पर उच्चतम मान प्राफ्ट करता है, वहाँ पर सलोप क्या होता है, जीरो होता है, यह बार-बार हमने फिगर बताया है, देखिए, हमारा माल यहां, यह फिता मान यहां है, यह मैं फॉइंट आप मैग्जिमा हुआ, यहां फॉइल्व निकलेगी, यहां पर यहां पर जो है जो टैंजेंट खीचा जाएगा, कि क्या होगा इसका स्लोब जीरो होगा बहुत बाद आ चुका है तो अगर यह प्वाइंट ये है तो इस प्वाइंट पर यहां पर आएगी तो यहां स्लोब क्या होगा यानि यह दैस यक्स इसको कहेंगे डाट इस प्वाइ इसलोब इमारा है किसलोब इकल तो दीओ थीओ थे आगी ते यह देस्ट हमारा है इसलिए यह देशर खशा के परिललल है इसलिए शलोब जिए फीरो जानिए यह यह धिसको पाइड़ में वय वह दैश्व इसको करें ठोलें अगर यह यक्स ट्रूंट नियुक्त पर यहां पर यस्ट इक रिच सी को फिच पर यह तो यह है तो क्या कहेंगे यह युका न है क्या कहेंगे चाई कि हम ये रिखेंगे फ्याइस सब्सक्रांगर जानते हैं कि हम जानते हैं कि यह दि विपलन यानि पंक्षन किसी दिन्डु याकस इपलन यानि पंक्षन किसी दिन्डु याकस इकल टो ए पर रुच्चतम मान यानि maximum value प्राप करता है प्राप करता है तो f-bass x equal to 0 अगर x equal to a है f-bass a equal to 0 यहां क्या है यहां x equal to 1 maximum value maximum value प्राप करता है इसलिए क्या हो जाएगा f-bass 1 is equal to 0 इसलिए अभी f-bass section ने निकाल लिया है f-bass 1 निकाले x-bass per 1 put कर दे implies that 4 into 1 cube minus x-bass into 1 and plus a is equal to 0 implies that 4 minus x-bass plus a is equal to 0 implies that क्या हो जाएगा minus x-bass plus a is equal to 0 implies that a is equal to 120 यही था हमारा question क्या है यह दिया कि अंतरा लेतना इतना उस्तमान प्रात करता है तो एक का मान ग्याद कीजिए तीस तरा से हमारा एक का मान ग्याद कीजिए 120 यह हमारा हो गया अचा हो जाएगा modulus x-bass yeux-bass minus x-bass gas क्या करेंगे shutter QR के वंहारा है 0 2 2 क्या करेंगे । यह क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा x tribal 2 by इस इकल तो 1 प्लस पास तु निसके, पर मैजिमा और मिनिमा, जिव चत्म याद इंकम के लिए, फ़ बरियुट इकल तो 0, यह फदा इस इकल तो 0, के, में, इमप्लाइड एट, कश तु एकल तु इकल तु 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 इकल तु इकल तु इकल तो, माइनस वन एक, अब किस कास की वालू जो है, माइनस वनगाई 2 होती है, तो कास 60 की वालु होती है 1 by 2, this is equal to list सकते हैं, minus कास 5 by 3, कास 5 by 3 की वालु 1 by 2 होती है, this is equal to सकते हैं, कास 5 minus 5 by 3, यानि second point में भी कास की वालु जो है, negative होती है, तो कास 5 minus 5 by 3 is equal to हो जाएगा, कास 5 minus इसको चाल कर ले, हो जाएगा, कास 2 minus 3, कास 2 by 3 आगया, तो आया क्या हमारा, implies that कास 2x is equal to कास 2 by 3, अब 11 के लास में आप ट्रिग्निमेट्रिक एक्वेशन में अफट जोके हो, यादि कास थीटा is equal to कास थीटा, कास अलपा तो थीटा is equal to क्या होता है, दिमाग पर जोर डालिए, थीटा is equal to, यह फार्मूला है, यह भी, कास थीटा is equal to कास अलपा, तो थीटा is equal to 2n phi plus minus अलपा होता है, यह फार्मूला है, यहानि यहानि युकल तो यहानि बिलांक्ष्टू, यहानि क्या है, इन्टीजर है, अब कास थीटा is equal to कास अलपा, इस फार्मूले से क्या हो जाएगा, थीटा की जगा पर क्या है, यहान पर, 2x, 2x is equal to, 2n phi plus minus अलपा, अलपा जब क्या है, तो पाई भाई फिल, अब क्या करेंगे हम, यहानि युकल तो जीरो, वन टू तो तुट करेंगे, और यक्स की वैलू आ जाएगी, मगर शर्त है कि यक्स की वैलू आनी चाहिए, इस प्लोज इंटरवल के बाहर नहीं जाना चाहिए, तो पहला क्या पारेंगे, यह इन युकल तो जीरो रहाँ पार, यह इस इकल तो, जीरो रहाँ वाजायेगा, 2 x is equal to, यह पूरा 0 होजायेगा, plus minus two pi by three, implies that, एंपलाइज दैट यम्स ये उकल टू पलस मैनव पाई बाई 3 क्योंकर टो पैंसल हो जाएगा आज येच से उकल टू पलस पाई लूए fraud लात टू दू पाहर टाइप लाट कोई सबट semester तो इसमें बिलांग कर रहा है, but minus 5 by 3 does not belong to, तो लिखेंगे, here, minus 5 by 3 does not belong to, तो इसमें बिलांग कर रहा है, 0 to 2 pi, therefore, x is equal to 5 by 3, यह हमार एक value अब इसको हमलेंगे, यह हमारा critical point हो गया, ठीक है, अब जो है, दूसरा आप क्या करेंगे, n is equal to, एक रखने पर, n is equal to, एक रखने पर, n is equal to, एक रखने पर, यह हमारा है, 2 x is equal to, 2 x is equal to, 2 1 pi, n is equal to 1, हो जाएगा, 2 pi, and plus minus, 2 pi by 3, implies that, हो जाएगा, 2 x is equal to, 2 pi, इसको है बार plus value लेंगे, एक बार minus लेंगे, जब plus लेंगे, तो 3 दूनी 6, तो 8 pi by 3 हो जाएगा, 8 pi by 3, और जब minus लेंगे, तो क्या हो जाएगा, 3 दूनी 6 में दोगे, 4 pi, 4 pi by 3, implies that, x is equal to, 2 से divide हो जाएगा, 4 pi by 3 हो जाएगा, 4 pi by 3, तो x की दो value आगे, एक value हो जाएगा, और इसमें फिलांगी तर्वाज, अब क्या करेंगे, यानि यूकल टू लेंगे, यानि यूकल टू रखने पर, x is equal to, 2 x is equal to, तो 2 यान पाई, यान यूकल टू, 2 to the 4 हो जाएगा, 4 pi plus minus 2 pi by 3, यूकल टू, implies that, 2 x is equal to, तो अब क्या करेंगे, इस बार पास की वल्यू लेंगे, साम करेंगे, तो 3 x 12, 2 x 14 pi by 3, और माइनस लेंगे, 3 x 12 में से 10 गये, तो गया, 10 pi by 3 हो गया, इंप्लाइज डाइट, यक्सी इकल टू से डिवाइड करेंगे, तो 7 pi by 3 आ गया, अब दो प्रचे दस, यह हो गया, 5 pi by 3 आ गया, तो अब जो है, 5 pi by 3 का मतलब क्या हुआ, 10 एक अन्यम, 10 यान्य दो पाई से इसकी वैलू का मतलब क्या हुआ, कि इसकी वैलू जो है, 2 pi से एक स्ट्रीट कर जाए है, यह दो पाई से बढ़ जा रहा हुआ है, इसका मतलब क्या हुआ, कि इस वैलू को हम नहीं लेंगे, इसको नहीं लेंगे, क्यों, चो कि 7 pi by 3 does not belong to 0 to 2 pi, therefore यक्सी बढ़ पाई पाई, एक पॉइंट हमारा ए हो गया और दो तीन, तीन आए हो गया चार, therefore, critical points, critical points, यक्सी बढ़ टू, क्या क्या आ गया भाई, एक तो आया, 5 by 3, जूसरा क्या आ गया, 2 5 by 3 3 तीसरा क्या आ गया 4 5 by 3 क्या गया 4 5 by 3 और 14 क्या गया 5 5 by 3 1 2 3 और 1 4 पॉइंट हमारे निकल गए ट्रेटल पॉइंट लेकिन यह पॉइंट किसमें भी लांग कर रहा है हूं हमारे कुलोज इंटरवल में अब कुलोज इंटरवल के एंड पॉइंट पर भी निकालेंगे चेक करेंगे उच्चता मावर निम्तमान निकालेंगे ठीक है तो अब लिखेंगे अब कि रिटिकल पॉइंट्स यही जो आए वे चारों तथा तथा पॉइंटरवल 0 to 2 पाई के एंड पॉइंट्स एंड पॉइंट्स यही जीरो तथा 2 पाई पर यक की वेलू निकालेंगे किलियर तो हमारे सब पॉइंट आ गए अब निकालना असान है अब क्या है हमारा फंक्शन क्या है fx is equal to fx is equal to क्या है x plus sin 2x है fx is equal to x plus sin 2x है तो पहला पॉइंट हमारा क्या है 5y3 तो 5y3 पर निकालते है यह पाफ therefore तो यह पाफ 5y3 is equal to is equal to 5y3 plus sin 2x 2 into 5y3 हो जाएगा sin 2x3 2x3 के इसकी वालू क्या हो जाएगे निकाल लेते हैं this is equal to 5y3 plus sin यह हो जाएगा 5 plus 5 minus 5 minus 5 by 3 ठीक है तो 3 on the 3 minus हाँ ठीक है this is equal to 5 by 3 sin x plus c minus theta जाएगा second quadrant में जाएगा अब वहाँ पर sin क्या होता है positive होता है तो sin 5 by 3 this is equal to 5 by 3 और sin 5 by 3 का मतलब sin 60 और sin 60 की value केतना होती है root 3 by 2 के होती है clear यहाँ पर root 3 by 2 आमने लिख दिया अब इसको थोड़ा मिटा दे रहा है अब जो है दूसरा point हमारा है 2 pi by 3 लिखेंगे यहाँ से लिख रहा है जगा कापी होगे होगे हमारे पास जब आप 2 pi by 3 इसको पर लिखेंगे 2 pi by 3 यहाँ प्लस sin 2x यहाँ तो इन्टो 2 pi by 3 इसको प्लस क्या जाएगा sin 4 pi by 3 के इसको प्लस sin इसको क्या रिख सकते है pi plus pi by 3 इसको प्लस 3 इसको प्लस 2 pi by 3 sin एक्स वस्टी प्लस थीटा जो क्या होता है sin थीटा होता है जोगी second quadrant में है जो प्लस्टी होती sin की वाईवी sin pi by 3 जो आगे 2 pi by 3 plus sin pi by 3 में नो sin 60 और sin 60 की वाईवी के दिना होती है root 3 by 2 तो हमारी यह यह 2 pi by 3 अब जूत्रा point भी निकल गया अब 4 pi by 3 पर यह पाफ 4 pi by 3 इस उकल टू जा है x plus यानि 4 pi by 3 plus sin 2x यानि 2 इन 2 4 pi by 3 इस उकल टू 4 pi by 3 plus कितना हो जाएगा sin 8 pi by 3 के इस इस उकल टू 4 pi by 3 plus इस उकल लिए सकते हैं sin 3 दू निच्छे तो हो जाएगा 2 pi plus 2 pi by 3 3 दू निच्छे दू आठी इस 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 इपर 2 4 pi by 3 plus sin 2 pi का मतलब 360 होता है sin 3 60 plus theta जाएगा sin theta होता है sin 2 2 pi by 3 और देखिए sin 2 pi by 3 की value के दर आहे है sin pi by 3 इस इस इकल टू root 3 by 2 this is equal to 4 pi by 3 plus root 3 by 2 यह 4 pi by 3 र निकल गया अब किसके निकालना? यह 5 pi by 3 की जब आप 5 5 by 3 is equal to 5 5 by 3 plus sin क्या है sin 2 into x है ना हो जाएगा 10 5 by 3 10 5 by 3 is equal to 5 5 by 3 plus sin 10 है तो क्या लिखेंगे साइन 3 by sin 4 by minus 2 5 by 3 ठीक साइन 4 by minus 2 5 by 3 ठीक तीन चुक के बारा बारा मेंसे दोगे 10 ठीक है साइन 5 by 3 is equal to 4 by minus 2 by 3 this is equal to 5 by 3 and plus तो यह हो जाएगा साइन 4 by का मतलब हो गया 2 into 2 5 minus theta is equal to हो जाएगा मैनस साइन 4 by minus sin को मैनस साइन नहीं नहीं प्लस ही रहेगा उनस साइन 2 by by 3 ठीक फीक प्लसी पाई 5y3 – root 3 by 2b तो आप देखिए एक value हमारे आ गई एक value हमारे आ गई एक value आ गई एक value आ गई अब यह और क्या निकालने है अब ही 0 और तो 8 Italian पर निकालना है अभी आप 0 is equal to लिखेंगे आप आप 0 is equal to लिखेंगे 0 plus sin 2x तो sin 0 हो गया जीरो प्लस साइन जीरो इकल टू जीरो हो गया, यह फाफ टू पाई जीरो इकल टू, इतना हो जाएगा, टू पाई प्लस साइन, फोर पाई, ठीक है, तो कि टू इंटू इक्स है, तो हो जाएगा, इस इकल टू, टू पाई प्लस इसकी वैली जीरो आएगी, तो इस इक वै कई सब स्कलाइव sera कमड़ा करते किसमें सबसे क्या क्या पूच्छ यह फाइसा पाइट मैक्सिमाम वैल्यौ एन्ड मीनिमिम्व हैं तो मैक्सिमम देखिए था हैं शें यहाँ है कि में इन जीरो है यहांपर फिर लाए 24 खमी procedure अब इसमें से माइनस हो जाएगा, यह भी कम है, और यह भी कम है, तो तरने में मैक्सिमम वैलू क्या हो गई, मैक्सिमम वैलू हमारी यह हो गई, यह हो गई, यह हमारी मैक्सिमम वैलू, तो मैक्सिमम पॉइंट क्या हो गया, यह 2 पाइ हमारा मैक्सिमम पॉइंट हो गया, औ therefore, absolute value, absolute maximum value of function पॉंक्षन जब इंट्रवल क्या है इंट्रवल है जीरो टूपई आफ ऑफ इन जीरू टू, तूपई इस पोइंट पर इस फॉइंट पर एटूपई तूपई इस इनसर हो गया यानी पुलोज इंटरवल 0 2π में एक पॉइंट 2π है देखें 2π इसका end point है 2π पर इसकी maximum value क्या होगी 2π ही होगी यह हमारा एक answer हो गया अब दूसरा end absolute absolute minimum minimum value आप यह इन पुलोज इंटरवल 0 2π 8 0 इजुकर्टू कितना आया है 0 आया है तो हमारा यह हो गया minimum हो गया हमारा maximum हो गया इस तरह से समझ गया होगी आप question number 13 ऐसी दो संख्याएं जाते हैं जिनका योग 24 है और जिनका गुडनपल उच्चे तम है maximum है find two numbers whose whose sum is 24 and product is आय लाज आते इन product is maximum क्या दिया हुआ है दो संख्याएं का योग दिया हुआ sum of two numbers दो संख्याएं का योग कितना दिया हुआ है तो मानन लेते हैं कि इसमें से एक संख्या है अमाना एक संख्या इसमें से एक्स है तो दूसरी संख्या होगी । इसमें से माईनस करादेंगे इसलिए कि इसलिए दूसरी संख्या तो इस एक संख्या मारी है तो दोनों संख्या मालूँ हो गई गुडणफल गुडणफल के लिए सेंपल टी ले रहें पर प्रोडक्ट भी होता है माना गुडणफल अन्य प्रोडक्ट प्रोडक्ट इसको डिफ्रेंशेट कहाँ लिए सपार जाएगा तो इसको डिफ्रेंशेट करेंगे इसए उकल तो 24 x minus x square हो गया इस x के रिस्वर मों differentiate करेंगे therefore now differentiating with respect to x हो जाएगा ddx आफ़ी equal to 24 x के 24 हो जाएगा x square के हो जाएगा minus 2 x के अब पार मैग्जिमा पार मिनिमा पार नाइग्जिमा और मिनिमा क्या हो जाएगा ddx आफ़ी is equal to 0 के implies that 24 minus 24 minus 2 x is equal to 0 के implies that x is equal to 12 यह क्या हो गया यही critical point हो गया यही point of मैग्जिमा होगा और यही point of मिनिमा होगा अब क्या कहेंगे क्योंकि real number है तो again differentiate करेंगे again differentiating with respect to x क्या हो जाएगा d2 dx2 of t यह ddx square of t is equal to क्या हो जाएगा यह 24 minus 2 x आजाएगा तो जाएगे 24 के 0 हो जाएगा minus 2 x क्या हो जाएगा minus 2 which is negative that is less than 0 that is negative तो negative आगे क्या होगा function क्या होगा product क्या होगा maximum होगा and imply that gudanpal gudanpal ki maximum होगा क्या होगा इस पल ? yaks is equal to बारापल तथा yaks is equal to बारा क्या होगा point of point of maximum point of maxima x is equal to 12 हमार आ गया तो क्या है ? एक संख्या है इसलिए एक संख्या हमारी अता एक संख्या is equal to 12 आ गई तथा दोसरी संख्या दोसरी संख्या is equal to 24 minus x is equal to 24 minus 12 क्या पूछ रहते कि ऐसी दो संख्या ग्याद कीजिए जिनका योग 24 है हमारी दो संख्या मालुम हो गई एक संख्या बारा आए दूसरी संख्या भी बारा आए इसका योग फल 24 हो भी रहा है और उच्चतम गुडन फल क्या हो ? आता देखेंगे आता आता हम पो यही निकालना ही था संख्या ग्याद करने थी अब गुडन फल उच्चतम होना चाहिए तो क्याद पल थेखेंगे डिल आता और उच्चतम होज़ी थे संख्या लहारा श करणा प्लिए आता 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 आता